हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 1 अप्रैल 2019 और यह हमारी 116वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस संस्थान का स्टेडियम आम लोगों को खोला गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इसरो। इसरो का स्टेडियम आम लोगों को खोला गया है। इस स्टेडियम में लोग अब बैठकर रॉकेट लॉन्चिंग देख सकते हैं। यह स्टेडियम श्रीहरिकोटा में बनाया गया है। इसकी दर्शक क्षमता 5000 लोगों की है। इसमें बैठकर लोग हाल ही में P S L V C forty five की लॉन्चिंग देख सकेंगे। दोस्तों अब बात आई है इसरो की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इसरो के बारे में बता दें। इसरो का full form Indian Space Research Organisation होता है। इसकी स्थापना 1969 में की गई थी। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटक में है। इसरो के हेड हैं के शिवान और इसरो का आदर्श वाक्य आपको याद रखना है। इसका आदर्श वाक्य है मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। तो इतना आपको इसरो के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में 5G कनेक्टिविटी शुरू हुई है? जिसका सही ऑप्शन है चीन। हाल ही में चीन में 5G कनेक्टिविटी शुरू हुई है। चीन के शंघाई शहर में पहली बार 5G शुरू हुआ है। 5G की स्पीड 4G के मुकाबले 10 से 100 गुना तेज है। दोस्तों अब बात आई है चीन की, तो आपको मैप में चीन के बारे में बता दें। मैप में ये जगह चीन को दर्शाती है। चीन की राजधानी है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। तो इतना आपको चीन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रिजर्व बैंक की रिपोर्ट अनुसार देश में औसत आयु में कितना इजाफा हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है 8.4 साल। हाल ही में आई रिजर्व बैंक की रिपोर्ट अनुसार देश की औसत आयु में 8.4 साल का इजाफा हुआ है। रिजर्व बैंक की हैंडबुक स्टैटिस्टिक्स 2019 की रिपोर्ट अनुसार लोगों की औसत आयु में वृद्धि हुई है। पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की औसत आयु में ज़्यादा इजाफा हुआ है। आपको बता दें छत्तीसगढ़ में पुरुषों की औसत आयु सबसे कम रही है। दोस्तों अब ये रिपोर्ट रिजर्व बैंक ने जारी की है, तो आपको रिजर्व बैंक के बारे में बता दें। रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 में की गई थी। आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। और आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, 1 अप्रैल को आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपना स्थापना दिवस मनाता है। तो इतना आपको आरबीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे MadhyaPradesh राज्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अरविंद कुमार शुक्ला। हाल ही में अरविंद कुमार शुक्ला को MadhyaPradesh राज्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है। हाल ही में इन्हें राज्यपाल आनंदीबेन ने शपथ दिलाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh में किस आयोग को बंद किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सामान्य वर्ग निर्धन आयोग। हाल ही में MadhyaPradesh में इस आयोग को बंद किया गया है। यह आयोग सामाजिक न्याय विभाग के अंतर्गत था। इस आयोग की जगह नई कार्य योजनाएं बनाई जाएंगी और सामान्य वर्ग से संबंधित विकास हेतु नया आयोग बनाया जाएगा। तो आपको याद रखना है, MadhyaPradesh में यह आयोग सामान्य वर्ग निर्धन आयोग बंद किया गया है। Next question, national for centre national centre for disease control की रिपोर्ट अनुसार सबसे ज़्यादा स्वाइन फ्लू के मरीज किस शहर में हैं? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में रिपोर्ट के अनुसार भोपाल में सबसे ज़्यादा स्वाइन फ्लू के मरीज हैं। भोपाल में तीन माह में स्वाइन फ्लू के सबसे ज़्यादा एक सौ निन्यानवे मरीज मिले हैं। आपको बता दें, प्रदेश भर में तीन माह में पाँच सौ बारह मरीज मिले हैं और अब तक चौरानवे लोगों की स्वाइन फ्लू से मौत हो गई है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। MadhyaPradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में है। ताजुल मस्जिद देश की सबसे बड़ी मस्जिद भोपाल में स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी उन्नीस सौ चौरानवे स्थापित की गई थी भोपाल में। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में बनाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही स्थापित किया गया है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, दो और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थी। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले के बच्चों ने अड़तालीस घंटे नॉन स्टॉप स्केटिंग करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। हाल ही में सतना के बच्चों ने नॉन स्टॉप अड़तालीस आवर्स स्केटिंग करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। आपको बता दें, कर्नाटक में largest seller skating lesson tournament दो हज़ार अठारह हुआ था, जिसे गिनीज बुक टीम ने रिकॉर्ड किया था और अब जाकर यह रिकॉर्ड गिनीज बुक में दर्ज किया गया है। दोस्तों, बात आई है सतना की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सतना के बारे में बता दें। रीवा संभाग का एक जिला है सतना। चित्रकूट इसी जिले में स्थित है। मैहर भारत सरकार द्वारा पवित्र नगर घोषित किया गया, यह भी सतना में ही स्थित है। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत अकेडमी की स्थापना की गई है सतना में। और आपको बता दें, सतना में ही अलाउद्दीन खां का जन्म हुआ था। भरहूत जहां अशोक स्तूप की खोज की गई थी वह भी सतना में ही स्थित है। तो इतना आपको सतना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य घर में सोलर प्लांट बनाने की पर सब्सिडी देगा? तो इसका सही ऑप्शन है MadhyaPradesh. MadhyaPradesh घर में सोलर प्लांट बनाने पर सब्सिडी देगा। राज्य शासन के अनुसार सोलर सिस्टम कनेक्शन डेढ़ लाख की जगह पिचहत्तर हजार रुपये में मिलेगा। यह प्लांट हर महीने 250 यूनिट बिजली बनाएगा। नेट मीटरिंग पॉलिसी के तहत आप बिजली बेच भी सकते हैं। दोस्तों, अब बात आई है MadhyaPradesh की, तो आपको MadhyaPradesh के बारे में बता दें, मैप में ये जगह MadhyaPradesh को दर्शाती है। MadhyaPradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। MadhyaPradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और MadhyaPradesh की राजधानी है भोपाल। तो इतना आपको MadhyaPradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस संभाग में पहला आयुष्मान अस्पताल शुरू किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। हाल ही में उज्जैन में संभाग का पहला आयुष्मान अस्पताल शुरू किया गया है। यह उज्जैन संभाग का पहला हॉस्पिटल है। इस योजना के तहत लोगों को 5 लाख का इलाज निःशुल्क दिया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है उज्जैन की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। चंद्रगुप्त द्वितीय की राजधानी है उज्जैन। रुद्रसागर झील में न्याय स्थल उज्जैन में स्थापित किया गया है। शून्य का प्रथम बार उपयोग उज्जैन में ही किया गया था। उज्जैन में हर 12 साल में कुंभ मेला लगता है। जंतर मंतर जो 1720 ईस्वी में राजा जयसिंह द्वितीय द्वारा बनवाया गया था, वह भी उज्जैन में ही स्थित है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में ही स्थित है। तो इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने सुल्तान अजलान शाह कप जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है दक्षिण कोरिया। हाल ही में दक्षिण कोरिया ने सुल्तान अजलान शाह कप जीता है। इसने फाइनल में भारत को हराकर यह कप जीता है। भारत को पेनाल्टी शूटआउट में 4-2 से हराकर यह कप जीता है। आपको बता दें, भारत 5 बार यह कप जीत चुका है। दोस्तों, अब बात आई है सुल्तान अजलान शाह कप की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मलेशिया के नौवें शासक के नाम पर यह कप रखा गया है। आपको बता दें, इस कप की शुरुआत 1983 में की गई थी। तो आपको इतना इस कप के बारे में याद रखना है। मैप चित्र में आप देख पा रहे होंगे, ये है सुल्तान अजलान शाह कप जो दक्षिण कोरिया ने हाल ही में जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस व्यक्ति ने, किस व्यक्ति के समाधि स्थल को वीरभूमि के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है राजीव गांधी। राजीव गांधी के समाधि स्थल को वीरभूमि के नाम से जाना जाता है। आप स्क्रीन पर कुछ और नाम देख पा रहे होंगे, तो इनके बारे में भी आपको बता दें। के आर नारायणन के समाधि स्थल को उदय भूमि के नाम से जाना जाता है। लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल को विजय घाट के नाम से जाना जाता है। इंदिरा गांधी के समाधि स्थल को शक्ति स्थल के नाम से जाना जाता है। तो इतना आपको इन सभी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाट की मस्जिद किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है धार। धार जिले में लाट की मस्जिद स्थित है। दोस्तों अब बात आई है धार की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको धार के बारे में बता दें। इंदौर संभाग का एक जिला है धार। भील प्रमुख जनजाति है धार की। भोजशाला संस्कृत अध्ययन हेतु राजा भोज द्वारा स्थापित की गई थी धार में। सरदारपुर वन्यजीव अभ्यारण्य धार में ही स्थित है। पीथमपुर औद्योगिक नगरी, जिसे भारत का डेट्रॉइट कहा जाता है, यह धार में ही स्थित है। भारत का पहला ऑटो टेस्टिंग ट्रैक धार में ही बनाया गया है। आपको बता दें प्राचीन वाघ गुफाएं धार में ही स्थित हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक।